नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग और आई होप बढ़िया होंगे तैयारी चल रही होगी और बहुत सारे बिद्ध्यार्थियों का ये जो सवाल है इसको ले करके मुझे लगा कि वीडियो बनाना चाहिए कि कब होगा भई आने वाला एक्जाम समय पर होगा नहीं होगा क्या सिती बनी रहेगी आई इसके उपर चर्चा की जाए तो अगर हम अभी तक के बचे हुए दिन के बार में बात करें है ना नमूमबर बचा है दिसंबर बचा है कुल मिलागर के दो महीने हमारे हाथ में हैं और अगर एक्जाम होने वाला है December के महीने में तो फिर क्या संभावना है exam हो पाने की आईए देखते हैं डेटा लेकर के बात करें जैसा कि मैंने कहा कि कुल मिलागर के दो महीने और सब मिलागर के 66 दिन है हमारे पास क्या 61 दिन में exam हो सकता है तो जी हाँ हो सकता है, दिसंबर के अंतिम हपते में और अंतिम दिनों में exam अगर conduct करना चाहें तो हो सकता है, पूरी संभावना है, लेकिन उसके लिए आज के आज ही आवेदन का process शुरू हो जाना चाहिए, registration का event आज से ही public हो जाना चाहिए था, जो कि नहीं हुआ है, अब आप जून 2022 का जो भी schedule है, registration शुरू होने से लेकर के exam conduct होने तक का इसे देखते हैं, तो क्या जानकारी निकल करके आती है, registration का process शुरू हुआ था, 11 जुलाई 2022 को, एक महिने तक का वक्त दिया गया आवेदन करने के लिए, और अंतिम देट थी, 17-8-2022, 17-8-2022, अंतिम दि कई बार जरुत पढ़ने पर date extend भी किये जाते हैं, आप जानते हैं, और फिर correction और बहुत सारी चीज़े जो बीच-बीच में हो रही होती है, admin card release हुआ 13-9-2022 को, और exam की date थी 16, 17 और 18 September, जो कि आपने exam दिया है, right, कई सारे विद्यार्थे ऐसे होंगे जोने exam नहीं दिया है कोई बात नहीं, बड़ ये था हमारा schedule, और अगर कुल मिलागर के देखें, तो इन सारी चीज़ों को करने में लगे थे 66 days, जी हाँ, कुल 6-6 दिन लगे थे इस पूरे process को complete करने में, और अभी हमारे पास 61 दिन है, अगर आज के आज registration का event शुरू हो जाता है, अगर registration की process श सुबा उटते ही हमें, registration को लेकर के सारी जानकारी दिल जाएगी, क्योंकि भी result भी announce नहीं हुआ है, ठीक, तो ऐसा लगता है कि exam कब हो सकता है, जनवरी में, अब ये सब कहने की वज़ा, इसलिए है, या मैं इसलिए आश्वस्त होकर कि इस जानकारी को आपके साथ शेयर कर है, तो ये सिती लग रही है, आने वाले exam को लेकर के, और अभी भी आपके पास, अगर बात की जाए, तो चार महिने का वक्त बनता है, अगर फरवरी के आसपास exam होगा, ठीक, तो वो बच्चे जो निराश है, उनको लग रहा है, दो महिने में exam की तैयरी कैसे हो सकती है, don't use or don't actually mislead yourself, आप अपने आपको गुमराह ना करें, क्योंकि situation ये है, कि exam दिसंबर में होने से रहा, समय ही नहीं है इतना हमारे पास, तो ये दिसंबर का exam कहा जाने वाला है, जनवरी में, short, short, और जनवरी में भी या तो अंतिम हपते में, या तो फरवरी के शुरुआती तो में कुल मिला करके आपके पास, मैं मानके चलता हूँ कि और भी वक्त है, आप इन चार महिनों के भीतर, या दखेगा, मैं ये मानके चलता हूँ कि फरवरी भी हमें मिलने वाला है, चार महिनों के भीतर, आप आपकी तयारी कर सकते हो, आप आपके revisions कर सकते हो, आप examination है वो कुछ इस प्रकार से हो सकता है तो हमारे टीम के हमारी best of information knowledge के इसाब से हमने ये अंदाजा लगाया है कि आने वाला जो exam है अंदाजन ये जनवरी या फरवरी तक जा सकता है और आशा करते हैं कि ये जानकारी आपके किसी प्रकार से काम क्यों होगी और अगर ये जानक को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजेगा उसके अलावा जो भी आपके मन की कोई दुविदा है तो आप इस वीडियो के comment box में डाल सकते हैं उनका भी जवाब देने के लिए मैं कोई न कोई वीडियो आपके लिए ज़रूर ले आऊंगा और ऐसा कोई वीवर जो पहली बार इस च टीक आती है गलत जानकारी हम नहीं फैलाते है ठीक ओके और अगर आपको लगता है कि किसी प्रकार की चीज़ें जो आपको जरूरी है किसी exam के त्यारी के लिए तो उस चीज़ों को उस सारी information को इस channel के उपर आप आसानी से पा सकते हो lectures बहुत सारे पी वाई क्यू वीडिय आएगा आप इस channel को subscribe करके रखिए बेल आइकन प्रस करकर रखिए निशिंद रहिए आपको ऐसा करने के बाद regret कभी नहीं होगा आपको हमेशा ही इस channel से फायदा ही मिलेगा तो इसी जानकारी के साथ thank you thank you so much happy learning मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर किसी और जानकारी के सा अभी के लिए धन्यवाद good bye